देखिए, एक शब्द है आमतौर से बोलचाल में लिखने पढ़ने में प्रयोग होता है, कष्टमय। तो इस वीडियो में कष्टमय को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है जानेंगे। एग्जाम्पल से सेंटेंसेस में इस शब्द को यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या मतलब होता है कष्टमय का। देखिए कष्टमय को हिंदी में बोलते हैं मुश्किल, कठिन, दुखमय, दुख भरा, दुखपूर्ण, कष्टपूर्ण, दुष्कर, दुस्साध या, या दुश्वार। इंग्लिश में कष्टमय को बोलते हैं complex, complicated, difficult, hard, tough, troubled, miserable. Example से सेंटेंसेस में समझते हैं शब्द को और भी अच्छी तरह से, जैसे आम बोलचाल में शब्द को हम लोग प्रयोग करेंगे। इन कष्टमय परिस्थितियों के कारण लोग दूर के देशों में जाने लगे हैं। मतलब इंग्लिश में due to this miserable condition people have started going abroad. Abroad का मतलब विदेश। दूसरा एग्जाम्पल है कि विद्यार्थियों का जीवन काफ़ी कष्टमय होता है। मतलब इंग्लिश में the life of students is very complex या is pretty complex. ठीक है, तो उम्मीद है आपने कष्टमय शब्द को इंग्लिश और हिंदी में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.